So hey guys welcome back to the new video. तो दोस्तों अगर आप साल 2023 में न्यू Kawasaki ninja 300 को परचेज करने का सोच रहे हो ना, तो यार ये वाली वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं ऐसे सात रीजन जिनकी वजह से आपको Kawasaki ninja 300 को साल 2023 में परचेज नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो यार वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर बात करें पहले रीजन के बारे में जिसकी वजह से आपको साल 2023 में Kawasaki ninja 300 को परचेज नहीं करना चाहिए, तो वो होने वाला है इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस को लेकर। तो यहाँ पर गाइस जो इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है वो हमें सिर्फ देखने मिलती है 140 mm की, और अगर आप इस बाइक को रोड पर लेकर निकलती है और बाई चांस आपका जो बाइक है वो किसी बड़े ब्रेकर से क्रॉस हो रही है तो आपके जो बाइक का बॉटम पार्ट है वो रोड पर टच हो जाता है और आपको उबड़ खाबड़ रस्तों पे इस बाइक को चलाने में काफी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो चलिए बात करते हैं सेकंड रीजन के बारे में, तो वो ये है कि जो इस बाइक की मेंटेनेंस कॉस्ट है वो काफी हाई है। और दोस्तों अगर आप इस बाइक को परचेस करते हो और जाते हो अपनी बाइक की पहली सर्विस कराने, तो आपको जो पहली सर्विस है ना वो ही आपको लगभग सात हजार के आसपास की पड़ जाती है, और जो बाइक की सेकंड सर्विस है वो आपको लगभग आठ से लेकर नौ हजार के आसपास की पड़ती है। और जो बाइक के स्पेयर पार्ट्स है ना उनका भी कॉस्ट काफी ज्यादा है। और अगर आप इस बाइक का चेन सॉकेट चेंज कराने जाओगे ना तो उसका ही आपको खर्चा कम से कम ग्यारह हजार के आसपास का पड़ जाता है, और लेबर कॉस्ट मिला के जो आपका चेन सेट को चेंज करने की कॉस्ट है वो लगभग बारह से लेके चौदह हजार के बीच में पहुंच जाती है। और अभी तो जो इस बाइक के स्पेयर पार्ट की कॉस्ट है वो तो कम हो गई है, बट कुछ साल पहले जो स्पेयर पार्ट की कॉस्ट थी वो इससे भी डबल थी। तो चलिए बात करते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में यार, तो वो होने वाला है इस बाइक के कंसोल को लेकर। तो यार जब से ये वाली बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च हुई है ना, तो यार तब से लेकर अब तक इस बाइक में यार कंपनी वाले कुछ ऐसा ही कंसोल दे रहे हैं, और ये कंसोल यार काफी ज्यादा पुराना हो चुका है और जो भी इस बाइक के यूजर हैं वो इस बाइक के कंसोल से बोर हो चुके हैं। तो यहाँ पर दोस्तों साल 2023 में या 24 में कावासाकी को इस बाइक का नया वर्जन लॉन्च करना चाहिए, जिसमें इस बाइक के अंदर टीएफटी कंसोल या तो फुली डिजिटल कंसोल कंपनी को देना चाहिए और यहाँ पर काफी सारे फीचर अपडेट भी कंसोल के अंदर प्रोवाइड कराने चाहिए। बाकी दोस्तों आपके इस बारे में क्या राय है तो ये आपको मैं प्लीज comment करके बताना है। तो चलिए बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। तो यार वो होने वाला है इस बाइक की माइलेज फिगर के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर जो इस बाइक की माइलेज है ना वो यार आपको सिर्फ बीस के आसपास की मिलती है, और अगर आप इस बाइक से रैश राइडिंग करते हो तो माइलेज आपकी और भी कम हो जाती है। बट अगर आप इस बाइक को हाईवे पर लेकर निकलते हो तो वहां पर आपको पच्चीस से लेकर तीस किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो देखने को मिल जाती है। बाकी दोस्तों माइलेज काफी कम आपको इस बाइक से देखने को मिलती है, और जो भी इस बाइक को परचेज करेगा वो ज्यादातर इस बाइक को सिटी में राइड करेगा, तो वहां पर उसको काफी कम माइलेज मिलने वाली है। तो चलिए बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट के बारे में यार, तो वो होने वाला है इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस के रिगार्डिंग। तो जो इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस है ना वो यार काफी ज्यादा है इस सेगमेंट की रेंज में। तो अभी इंडियन मार्केट में इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है तीन लाख चालीस हजार रुपए, और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग तीन लाख नब्बे हजार के आसपास की पड़ती है।
और एक्स शोरूम प्राइस के अलावा ना यार कावासाकी के जितने भी शोरूम हो चुके हैं, वो यार आपसे काफ़ी अलग अलग चार्ज वसूलते हैं, जैसे कि लॉजिस्टिक चार्जेस और ऐसे कई सारे टैक्स यार बेफजूल के आपसे ले लेते हैं। और मुझे लगता है कि यार उन सब चीजों की जरूरत भी है। तो चलिए बात करते हैं सिक्स्थ पॉइंट के बारे में यार, तो वो होने वाला है इस बाइक की पिलियन सीट के रिगार्डिंग। तो जो इस बाइक की पिलियन सीट है ना यार, वो बिल्कुल ही कंफर्टेबल नहीं है। और अगर आप इस बाइक को परचेज करते हो तो आपको कोई भी यहाँ पर ग्रैब रेल्स इस बाइक के रेयर में आपको देखने को नहीं मिलता, वो दोस्तों आपको अलग से परचेज करना पड़ता है। और कुछ इस तरह का इस बाइक की रेयर में ग्रैब रेल्स आता है जो कि आपको लगभग पांच सौ रुपए के आसपास का पड़ता है शोरूम से, और कहीं कहीं शोरूम तो यार इसको एज अ कॉम्प्लीमेंट्री भी देते हैं। तो चलिए बात करते हैं लास्ट पॉइंट के बारे में, तो वो होने वाला है इस बाइक लाइटनिंग के सेटअप के रिगार्डिंग। तो गाइस जैसे कि इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो तीन लाख चालीस हजार के आसपास है और ये वाली बाइक ऑन रोड लगभग चार लाख के आसपास की पहुंच जाती है बहुत सारे स्टेट्स में। तो यार कंपनी को इस बाइक के अंदर कम से कम नहीं तो यार ऑल एलईडी हेडलाइट का सेटअप तो देना चाहिए था। और इस सेगमेंट की जितनी बाइक्स हैं उन सभी बाइक्स में हमें एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने को मिलता था। तो दोस्तों ये हो गई इस बाइक के ऐसे सात पॉइंट जिनकी वजह से आपको इस बाइक को परचेज नहीं करना चाहिए। और दोस्तों आने वाले समय में हमें एक और वीडियो भी लेके आएंगे जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि ऐसे कौन से वो रीजन है कि जिनकी वजह से आपको साल दो हज़ार तेईस में इस बाइक को परचेज करना चाहिए। तो दोस्तों वो वाली वीडियो बहुत ही जल्द हमारे चैनल पे आने वाली है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।